नमस्कार, मैं प्रिया, Patna news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं Patna की 11 फटाफट खबरों को। Patna में 50 जगहों पर स्मार्ट पार्किंग का होगा निर्माण। राजधानी Patna में जल्द ही 50 जगहों पर स्मार्ट पार्किंग का निर्माण होने वाला है। सबसे खास बात यह है कि पार्किंग स्थलों पर गाड़ियों की ऑनलाइन बुकिंग करने का विकल्प होगा। जानकारी के अनुसार Patna नगर निगम की वेबसाइट पर स्मार्ट पार्किंग का लिंक रहेगा। इसके अलावा एजेंसी भी स्मार्ट पार्किंग के लिए वेबसाइट बनाएगी। पहले चरण में अड़तीस स्मार्ट पार्किंग निर्माण करने के लिए जगह चयनित की गई है। चयनित पार्किंग स्थलों के सर्वे में देखा जा रहा है कि कितनी गाड़ियों की पार्किंग हो सकेगी। शौचालय, पानी, मोबाइल चार्ज, चेयर सहित अन्य सुविधाएं हो सकती हैं। पीएमसीएच में मरीजों को नहीं मिला PMCH में मरीजों को नहीं मिल रहा है अच्छा खाना। मरीजों को दवाइयों के साथ साथ अच्छे खाने की भी जरूरत होती है। यही कारण है कि अगर अस्पताल में सही ढंग से खाना ना मिले तो ये परेशानी का सबब बन जाते हैं। Patna के PMCH में भी ऐसा ही हाल देखने को मिला। मरीजों को प्रतिदिन के मानक के अनुसार नाश्ता और भोजन की जगह पानी, सामान, दूध, पतली दाल और सब्जी देकर काम चलाया जा रहा है। हाल ही में एक मीडिया हाउस की तरफ से मरीजों को मिलने वाले भोजन की गुणवत्ता की जांच की गई थी, जिसके बाद ही पता चला कि सिर्फ कागज पर ही विधिवत डाइट वाले नियम का पालन हो रहा है। Holi को लेकर सक्रिय हुए शराब तस्कर। Holi का त्योहार आने में अब बस कुछ ही दिनों का समय रह गया है। इसी बीच त्योहार से पहले ही Patna में शराब के तस्कर एक बार फिर से आप को नजर आ जाएंगे। राजधानी Patna में इसको लेकर के मुहिम चलाई जा रही है, जिसके तहत ही शराब तस्करों को पकड़ने के लिए जिला प्रशासन और पुलिस प्रशासन ने भी अपनी तैयारी कर ली है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि Patna जिला में पुलिस की सक्रियता के कारण हर दिन कई लीटर देसी और अंग्रेजी शराब की खेप बरामद की जा रही है। जिलाधिकारी डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह और एसएसपी डॉक्टर मानवजीत सिंह ढिल्लों ने संयुक्त रूप से Patna जिले के एसडीओ, एसडीपीओ, थानाध्यक्ष और उत्पाद विभाग के अधिकारियों को जरूरी दिशा निर्देश जारी कर दिया है। Patna के पीएमसीएच में शुरू हुआ तिहत्तर बेडों का नया इमरजेंसी वार्ड। बीते दिन राजधानी Patna के पीएमसीएच में तिहत्तर बेडों का नया इमरजेंसी वार्ड शुरू कर दिया गया है, जैसे कि मरीज को आने वाले समय में परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। सबसे खास बात यह है कि इसमें urology, heart attack, orthopaedics, plastic surgery आदि गंभीर रोगियों का इलाज किया जाएगा। इसके साथ ही चार नए मॉड्यूलर ऑपरेशन थिएटर का भी उद्घाटन किया गया है, जहां सभी तरह के गंभीर मरीजों का ऑपरेशन किया जाएगा। Patna प्रशासन से जुड़े 500 कर्मियों की वरीयता सूची तैयार। राजधानी Patna से जुड़े कर्मियों की वरीयता सूची तैयार की गई है, जो कि अभी 500 कर्मियों का किया गया है। सबसे खास बात यह है कि इनमें सीनियर और जूनियर की सूची अलग अलग बनाई गई है। मिली जानकारी के अनुसार वरीयता सूची में शामिल कर्मचारियों से 10 मार्च तक दावा आपत्ति मांगा गया है। सूची के अनुसार कर्मचारी की सेवा में आने की तारीख, सेवानिवृत्ति, कार्य प्रणाली, कार्य के दौरान संबंधित अधिकारियों द्वारा की गई टिप्पणी आदि का जिक्र होगा। आपकी जानकारी के लिए आपको ये भी बता दें कि प्रशासन द्वारा अपने कामकाज को संचालित करने के लिए प्रभारी प्रधान लिपिक को जिम्मेदारी देने की मांग के बीच इन कर्मियों को वरीयता दी गई है।
साइबर अपराधियों ने खाते से उड़ाए इतने हजार रुपए। Patna के साइबर अपराधियों का आतंक बढ़ता ही जा रहा है। देश के साथ साथ Bihar में भी साइबर अपराध का मामला बढ़ता जा रहा है। इसी कड़ी में अब एक मामला सामने आया है। आरपीएस पब्लिक स्कूल के पूर्व मीडिया प्रभारी अजय केसरी के दो खाते से साइबर अपराधियों ने तीन बार में अड़सठ हजार रुपए निकाल लिए हैं। मैसेज आने के बाद पीड़ित के होश उड़ गए। रुपसपुर के सिद्धार्थनगर निवासी अज्ञात के खिलाफ लिखित शिकायत दर्ज की गई है। पीड़िता ने बताया है कि बेटी की दसवीं का डुप्लीकेट मार्कशीट लेने के लिए सीबीएसई कार्यालय प्रयागराज में आवेदन करने गई थी। इस दौरान एक अनजान नंबर से फोन आया, बोला कि वो कुरियर कंपनी से बोल रहा है। Patna में नहीं मिला कोरोना का एक भी मरीज। Bihar में कोरोना के मामलों में कमी जारी है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार Bihar में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में मात्र 18 मामलों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद Bihar में एक्टिव मरीजों की संख्या 203 पर पहुंच गई है। इसके साथ ही अगर हम राजधानी Patna की बात करें तो Patna में एक भी पॉजिटिव मामले नहीं आए हैं। स्वास्थ्य विभाग के अनुसार बीते चौबीस घंटे में उनचालीस कोरोना मरीज ठीक हुए हैं और पिछले चौबीस घंटे में राज्य में एक लाख दस हजार चार सौ एक सैंपल की कोरोना जांच हुई। Patna को मिलेगी ट्रैफिक से निजात। राजधानी Patna वासियों को जल्द ही ट्रैफिक से निजात मिलने वाली है, क्योंकि राजधानी Patna में एक और नए फोर लेन का निर्माण करवाने जा रही है, जो कि इनकम टैक्स से मंदिरी नाले के ऊपर तक बनेगा और इसकी लंबाई एक दशमलव दो पाँच किलोमीटर होगी। जानकारी के अनुसार ये लेन बेली रोड तक निकलेगी। इसके निर्माण के साथ ही Bihar सरकार की तरफ से सड़सठ दशमलव एक एक करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे और इस सड़क का निर्माण लगभग अलग अलग हिस्सों में होते हुए दो सालों में हो जाएगा। आपको बता दें कि ये फोर लेन पूरी तरह से आधुनिक मॉडल पर बनाया जाएगा। Patna के संजय गांधी उद्यान में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास। ये Patna का प्रसिद्ध पर्यटन स्थल के तौर पर विकसित है। काफी संख्या में लोग यहाँ पिकनिक मनाने आते हैं। इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में वनस्पति उद्यान के रूप में हुई थी। वहीं उन्नीस सौ तिहत्तर में इसे जनता के लिए खोला गया था। इस पार्क में आपको तीन सौ से भी अधिक पौधों की प्रजातियां देखने को मिलेंगी। यहाँ विभिन्न प्रकार के पक्षियों, मछलियों, जानवरों और सर्पों की अनेक प्रजातियां देखने को मिलेगी। ये बेली रोड में स्थित है। Patna के लोग अब लेंगे Neera का स्वाद। आने वाले दिनों में राजधानी Patna Neera उत्पादन में नया कीर्तिमान स्थापित करने वाला है, क्योंकि कुछ ही दिनों में Patna में लगभग 10 से 15 स्थानों पर Neera की बिक्री शुरू होने वाली है। आधिकारिक रूप से मिली जानकारी के अनुसार इसको लेकर जीविका की तरफ से जू अधिकारियों से भी बात चल रही है, क्योंकि योजना फिलहाल यही है कि Patna जू में भी दो और स्थानों पर Neera बिक्री का स्टॉल खोलने की पहल तेज की जाए। वहीं पाँच सौ दस दुकानों को इसको लेकर लाइसेंस भी दे दिया गया है। अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव आज 22 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम अड़तालीस हजार चार सौ पचास रुपए है। वहीं 24 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम बावन हजार आठ सौ पचास रुपए है। इसके साथ ही अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो आज बहत्तर हजार रुपए है। इसके साथ ही राजधानी Patna में पेट्रोल की कीमत एक सौ पाँच दशमलव नौ तीन रुपए प्रति लीटर और डीजल के दाम इक्यानवे दशमलव शून्य नौ रुपए प्रति लीटर है। वहीं अगर आज हम तापमान की बात करें तो अधिकतम इकतीस डिग्री सेल्सियस है, वहीं न्यूनतम चौदह डिग्री सेल्सियस है।
तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार राजधानी Patna वासियों को जाम से निजात दिलवाने में Bihar सरकार ने सराहनीय काम किया है या नहीं? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। राजधानी Patna की बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।